नमस्कार, आप देख रहे हैं uttarakhand का number 1 digital channel Pahad TV. आपके साथ मैं हूं बबीता। रुख करेंगे खबरों का, लेकिन उससे पहले एक नजर आज की हेडलाइंस पर।
सीएम धामी की पिथौरागढ़ को 343 करोड़ की सौगात, सरदोत्सव में बजाया डमरू। चीन बॉर्डर पर पिथौरागढ़ में लहराया सीएम धामी ने 100 फीट ऊंचा तिरंगा। भाजपा नेता मोहन पाल ने की मीडिया से वार्ता, यशपाल आर्य और संजीव आर्य को बताया मौका परस्त। बद्रीनाथ में बोले हरीश रावत, सरकार बनेगी तो देवस्थानम बोर्ड करेंगे भंग। सलमान खुर्शीद के बयान से आक्रोशित राष्ट्रीय बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने फूका उनका पुतला। पिथौरागढ़ पहुंचे सीएम पुष्कर सिंह धामी ने देव सिंह मैदान में 343 करोड़ की कुल 126 योजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण किया। इसके साथ ही सीएम धामी ने देव सिंह मैदान में आयोजित सरदोत्सव और विकास प्रदर्शनी का उद्घाटन भी किया। इस दौरान सीएम पारंपरिक वाद्य यंत्र दमाऊ बजाते हुए नजर आए। पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत आज बद्रीनाथ धाम पहुंचे। इस दौरान उनके साथ पूर्व कैबिनेट मंत्री यशपाल आर्य और अन्य कांग्रेस कार्यकर्ता भी मौजूद रहे। हरीश रावत और यशपाल आर्य ने भगवान बद्री विशाल के दर्शन किए। हरीश रावत ने तीर्थ पुरोहितों से मुलाकात कर उन्हें सरकार बनने पर देवस्थानम बोर्ड भंग करने का आश्वासन दिया। कांग्रेस की राष्ट्रीय प्रवक्ता रागिनी नायक आज जौलीग्रांट एयरपोर्ट पहुंची, जहां पर युवा कांग्रेस और NSUI के कार्यकर्ताओं ने रागिनी नायक का फूल मालाओं से स्वागत किया। आपको बता दें कि आगामी चुनावों को लेकर सभी पार्टियां जोर शोर से तैयारियों में जुटी हुई है। इसी क्रम में कांग्रेस की राष्ट्रीय प्रवक्ता रागिनी नायक आज कार्यकर्ताओं में जोश भरने के लिए जौलीग्रांट एयरपोर्ट पहुंची। डोईवाला युवा कांग्रेस और NSUI ने देहरादून जौलीग्रांट एयरपोर्ट पर डोईवाला विधानसभा अध्यक्ष युवा कांग्रेस के नेतृत्व में पुष्प गुच्छ देकर अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की राष्ट्रीय प्रवक्ता रागिनी नायक का स्वागत किया। सरोवर नगरी नैनीताल में भाजपा नेता मोहन पाल ने मीडिया को संबोधित करते हुए कहा कि राज्य में एक बार फिर से भाजपा सरकार बनाने जा रही है। इसके लिए पार्टी ने पूरी कार्य योजना तैयार कर ली है। भाजपा घर घर चलो गांव चलो के तहत अपनी रणनीति को आगे बढ़ाने के लिए बैठक भी हुई। मोहन पाल ने भाजपा के कांग्रेस में शामिल हुए यशपाल आर्य और उनके पुत्र संजीव आर्य पर निशाना साधते हुए कहा कि पिता पुत्र दोनों ही अवसरवादी और सत्ता लोभी हैं, लिहाजा उनके कांग्रेस में जाने से पार्टी को कोई नुकसान नहीं होने वाला है। मोहन पाल ने पिता और पुत्र दोनों को मौका परस्त करार देते हुए कहा कि ऐसा मौका परस्त और अवसरवादी नेताओं को जनता आगामी विधानसभा चुनावों में सबक सिखाएगी। कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता सलमान खुर्शीद ने अपनी नई किताब में हिंदुओं और हिंदुत्व की तुलना ISIS और बोको हरम इस्लामी आतंकवादी संगठन से करने के बाद से ही आक्रोशित हिंदू संगठन जमकर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। इसी के चलते अंतर्राष्ट्रीय हिंदू परिषद के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर राजीव महाजन के नेतृत्व में राष्ट्रीय बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने गदरपुर में सलमान खुर्शीद के खिलाफ जमकर नारेबाजी की और प्रदर्शन करते हुए उनका पुतला भी फूका।
कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता सलमान खुर्शीद ने कल जो उनकी पुस्तक का विमोचन हुआ था, और विमोचन किसने किया था? दिग्विजय सिंह और चिदम्बरम जी ने। उसमें कुछ पंक्तियाँ उन्होंने लिखी हैं जिसमें हिंदू समाज व हिंदुत्व को इन्होंने उस आतंकवादी संगठन के समकक्ष खड़ा कर दिया है जिसको ISIS और बोको हराम कहते हैं। बोको हराम नाम का ये इस्लामिक आतंकवादी संगठन, जिसका नाम यहाँ कम लोग जानते होंगे, दक्षिण अफ्रीका में यह सैकड़ों हत्याओं करने का यह दोषी पाया गया है। सलमान खुर्शीद को क्या सपने में सूझा था कि हिंदू समाज के जो करोड़ों 100 करोड़ लोग हैं दुनिया में रहते हैं और जो हिंदुत्व का प्रचार प्रसार करते हैं, क्या वो आतंकवादी हो सकते हैं? हिंदुओं को आतंकवादियों के समकक्ष रखने का काम अगर किया है तो सलमान खुर्शीद ने किया है। कहते हैं ना कि पार्टी को कौन डुबोता है, ऐसे लोग पार्टी को डुबोते हैं। कुछ उनकी पार्टी के कुछ अच्छे।
कल सेलाकुई देहरादून स्थित एक होटल में अखिल भारतीय आदिवासी कश्यप कहार निषाद भोई समन्वय समिति के 13 और 14 नवंबर को देहरादून में होने जा रहे राष्ट्रीय सम्मेलन की जानकारी देने के लिए प्रेस वार्ता का आयोजन किया गया, जिसमें समिति के राष्ट्रीय संयोजक राजा राम कश्यप, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष संतोष कश्यप, राष्ट्रीय महामंत्री दिलीप कश्यप, युवा मोर्चे के राष्ट्रीय अध्यक्ष नीरज कश्यप, उपाध्यक्ष रजनीश कश्यप और अन्य पदाधिकारी गण मौजूद रहे। सलमान खुर्शीद ने अपनी नई किताब में हिंदुत्व को जिहादी इस्लामी संगठन ISIS और बोको हरम जैसा करार दिया। इसे लेकर मसूरी भाजपा और हिंदू जागरण मंच के विरोध दर्ज करते हुए मसूरी के पिक्चर पैलेस चौक पर एकत्रित हुए और कांग्रेस नेता सलमान खुर्शीद के पुतले को आग के हवाले कर जमकर नारेबाजी की। रुद्रप्रयाग के घोलतीर कोटगी मोटर पुल निर्माण कार्य शुरू कराने की मांग को लेकर सामाजिक कार्यकर्ता अंदीप नेगी का कोटगी में आमरण अनशन शुरू हो गया है। उन्होंने स्पष्ट कहा कि जब तक पुल निर्माण नहीं हो जाता उनकी भूख हड़ताल जारी रहेगी। आमरण अनशन पर बैठे सामाजिक कार्यकर्ता अंदीप नेगी ने बताया कि तल्ला नागपुर और 10 जुला पट्टी के करीब 2 दर्जन गांवों को बद्रीनाथ राष्ट्रीय राजमार्ग से जोड़ने के लिए वर्ष 2005 और 2016 में स्वीकृत घोलतीर कोटगी मोटर पुल का निर्माण अभी तक शुरू न होना दुर्भाग्यपूर्ण है। हर चुनाव में नेता आते हैं और पुल निर्माण का वादा करके चले जाते हैं, लेकिन चुनाव जीतने के बाद कोई भी इस पर ध्यान नहीं देता। पुल निर्माण के लिए स्थानीय विधायक ने भी जनता से वादा किया था, लेकिन पिछले 4.5 वर्षों में पुल की नींव तक नहीं रखी गई।
जनता का बहुत बहुत धन्यवाद जो अपार समर्थन दे रहे हैं। ये हमारी बहुत पुरानी मांग है घोलतीर कोटगी मोटर पुल, तो इस पे जो है सरकार का बिल्कुल भी ध्यान नहीं है। ये मेरे पास ऑनलाइन कॉपी है, इसमें जो है नगरा सुड्डी डोली झूला पुल वो भी बन गया, निर्वाली में जो झूला पुल था वो भी बन गया, रतोड़ा में बन गया, लेकिन जो ये घोलतीर कोटगी Construction of 75 metre span motor bridge over Alaknanda river near Gholtir Kotgi. तो इसकी स्वीकृति हो रखी है 75 मीटर स्पान का। अभी तक जो है कुछ कार्य नहीं हुआ इस पर, केवल उन्होंने एक रोड का निर्माण किया और लगभग लगभग उसको 10-12 साल हो गए।
हैं यहाँ पे जो है हमारे अंदीप नेगी जी जो हैं अपना आमरण अनशन पर बैठे हैं कि जैसे उन्होंने बताया कि 2005-6 में जो है हमारा ये जो कोटगी और गुलती जो मोटर पुल था जो स्वीकृत हो चुका था, लेकिन आज तक जो है सरकार की जो है अनदेखी के तहत जो है अभी तक ये मोटर पुल का निर्माण नहीं हो पाया है। तो हम सभी क्षेत्र की जनता इससे प्रभावित है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कम से कम 10-15 यहाँ पे गाँव हैं जो कि बिल्कुल से जो है मुख्यालय से काफ़ी दूर है, जिसमें जो है मेडिकल की फैसिलिटी सबसे बड़ी होती है कि जो नहीं मिल पा रही है। तो हमारे यहाँ पे अंदीप जी बैठे हुए हैं। आप जब तक हमें कोई सकारात्मक अगर कोई वहाँ से रिस्पांस नहीं मिलता सरकार से, तो ये हम लोग पूरा साथ दे रहे हैं अंदीप नेगी जी का।
घोलतीर कोटगी मोटर पुल जो कि वर्ष 2005-6 में स्वीकृत हो गया था, करीब करीब 15 वर्ष से अधिक का समय गुजर गया है, लेकिन आज तक इस पुल का निर्माण कार्य शुरू नहीं हो पाया है। इसको लेकर अब थक हार कर स्थानीय लोग अब आंदोलन पर उतारू हो गए हैं। इसी क्रम में सामाजिक कार्यकर्ता अंदीप नेगी जी भूख हड़ताल पर बैठ गए हैं। उनके समर्थन में uttarakhand क्रांति दल की टीम यहाँ पर पहुँची हुई है। हमने उन्हें पूर्ण समर्थन दिया है। साथ ही साथ हम सरकार को यह चेताना भी चाहते हैं कि अगर जल्द घोलतीर कोटगी मोटर पुल का निर्माण शुरू नहीं होता तो ये पूरे क्षेत्र की जनता आंदोलन करने के लिए मजबूर हो जाएगी। जिला।
आज से मैंने यहाँ पर अमरण अनशन पर बैठना शुरू कर दिया है और मैं यहाँ पर सुबह से बैठ रखा हूँ। सन 2005 में यहाँ पर पुल स्वीकृत हुआ था, मोटर पुल, और अभी तक वो उस पर काम चालू नहीं हुआ, बना नहीं है। और हमारे कई दर्जनों गांव तल्ला नागपुर के जो राष्ट्रीय राजमार्ग से जुड़ने हैं वो सब आज तक पिछड़ा हुआ है। और हमें इस रास्ते से जो बाईपास वाला रास्ता है, यहाँ से हमें 30-35 किलोमीटर की दूरी पड़ती है। और अगर हमारा ये पुल बन जाता है, मोटर पुल, अगर ये जुड़ जाता है राष्ट्रीय राजमार्ग से, तो हमें करीब मुख्यालय तक जाने में 10-12 किलोमीटर की दूरियाँ पड़ती है।
धनौल्टी के राजकीय इंटर कॉलेज थत्यूड़ में मेरू पहाड़ मेरी संस्कृति चैरिटेबल ट्रस्ट द्वारा आयोजित रंगारंग सांस्कृतिक मैराथन दौड़ और कृषक सम्मान समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें uttarakhand के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के जनसंपर्क अधिकारी मुलायम सिंह रावत और जौनपुर महोत्सव समिति के अध्यक्ष वीरेंद्र राणा ने कार्यक्रम का शुभारंभ दीप प्रज्वलित करके किया। सतपुली पुलिस ने गांजे के साथ 3 को गिरफ्तार किया, जो एक कार में सवार थे, जिनके पास से 38.4 किलो गांजा अवैध रूप से पाया गया, जिसमें 2 पुरुष और एक महिला शामिल थे। थाना अध्यक्ष सतपुली लाखन सिंह ने बताया कि मुखबिर की सूचना पर बेसरोड से आ रही कार को रोका गया, जिसमें 5 कट्टे बोरे, जिसमें कुल 38.4 किलोग्राम अवैध रूप से गांजा पाया गया और उसके साथ 3 अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया।
मसूरी में मशहूर इतिहासकार गोपाल भारद्वाज ने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक मदन मोहन मालवीय की 75वीं पुण्यतिथि पर उनको याद किया। शिक्षा के क्षेत्र में उनके योगदान को देशवासी भुला नहीं सकते हैं। गोपाल भारद्वाज ने बताया कि मदन मोहन मालवीय द्वारा हरिद्वार की हर की पैड़ी में धर्मसभा की स्थापना की गई है। मदन मोहन मालवीय द्वारा हरिद्वार में अराजकता के माहौल का समाप्त कर समाज को धर्मसभा का आयोजन किया गया।
ये तो बहुत हम वो है कि मदन मोहन मालवीय हमारे देश के बहुत बड़े नेता भी हुए हैं, विद्वान भी हुए हैं। उन्हीं की वजह से आज जो हमारे भारत बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी है, उन्होंने उसकी स्थापना करी थी। हरिद्वार में जो हरकी पैड़ी में धर्म सभा बनाई गई थी, जो उस समय अराजकता का एक माहौल था, तो उसको जो संगठित रूप दिया गया वहाँ की आरती का, और वहाँ पे कई लोगों का जो हरिद्वार में प्रॉब्लम थी उसको भी मदन मोहन मालवीय जी ने दूर किया। और उसके अलावा आप जानते हैं कांग्रेस के शीर्ष नेताओं में उनकी गिनती होती है। 4 बार वो अखिल भारतीय कांग्रेस के अध्यक्ष रहे हैं। सबसे पहले 1909 में बने और आज उनकी पुण्यतिथि है। ये हमारा सौभाग्य भी रहा कि वो इतनी बड़ी महान हस्ती मसूरी में आई। उनका एक बार तो वो 1915 में मसूरी जब हरिद्वार आए थे तब आए थे, एक बार 1936 में उनका दोबारा आना हुआ यहाँ पे। और मेरे फादर जो कि ज्योतिषी थे, एस्ट्रोलॉजर थे, उन्होंने उनकी कुंडली बनाई, उनका हॉरोस्कोप भी बनाया, हमारे घर में भी आए वो। और इसके अलावा 1936 में जब जो मसूरी के अध्यक्ष रह चुके हैं जगन्नाथ शर्मा जी, उन्होंने अपनी आत्मकथा में लिखा है, वो उस समय घनानंद में पढ़ते थे। 1936 में वो घनानंद स्कूल में गए और उन्होंने वहाँ के विद्यार्थियों को संबोधित भी किया। ये भी घनानंद स्कूल के लिए भी एक बहुत बड़ी महत्व की बात है, बड़ी गौरव की बात है कि उस स्कूल में मदन मोहन मालवीय ने व्याख्यान दिया। और इसके अलावा मसूरी में वो 2-3 दिन यहाँ पर रहे और जैसा मैंने आपको बताया हमारे पिताजी से मिले। और मसूरी बहुत उनका अच्छा था। वो कहते थे मेरे को यहाँ आके बहुत आत्मिक शांति मिलती है और मैं अपने आप को पुनर् वो समझता हूँ, स्फूर्ति मेरे अंदर आ जाती है। मैं वैसे तो खैर उस समय मसूरी पूरे भारत में इतना ऐसा मौसम और माहौल नहीं था, वातावरण साफ साफ था, लेकिन मसूरी तो बहुत ही अच्छी थी। और अंग्रेज़ों ने उसको रखा हुआ था पर्वतों की रानी बना के, तो जहाँ पे तो जो भी आता था वो सब यहाँ पे प्रसन्न ही होते थे।
ऋषिकेश में गढ़ सेवा संस्थान की ओर से 14 नवंबर को त्रिवेणी घाट पर लोक पर्व विकास बग्वाल का भव्य कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। शुक्रवार को ऋषिकेश हरिद्वार मार्ग स्थित एक होटल में गढ़ सेवा संस्थान की ओर से पत्रकार वार्ता आयोजित की गई। संस्थान के अध्यक्ष देवेंद्र सिंह नेगी और सचिव रविंद्र राणा ने बताया कि उक्त कार्यक्रम का आयोजन त्रिवेणी घाट पर 14 नवंबर की शाम को किया जाएगा। इसमें uttarakhand के हास्य कलाकार धन्ना भाई, लोक गायक धूम सिंह रावत और पदम गोसाई प्रमुख रूप से लोगों का मनोरंजन करेंगे।
कार्यक्रम हमारा इसलिए है कि जो हमारी आने वाली पीढ़ी जो है ना, अपने संस्कारों को, अपने त्योहारों को ना भूलें, इसलिए हम इस कार्यक्रम को कराते हैं। प्रत्येक वर्ष हम इसको बड़े विशाल रूप में मनाते हैं, इसलिए हम एकादशी विकास मना रहे हैं। विकास जो है इसलिए मनाई जाती है कि दीपावली के ठीक एक 11 दिन बाद एकादशी तिथि होती है, उस दिन एक छोटी दिवाली के रूप में मनाया जाता है। श्री राम जी का जन्म के बाद जो दशहरे, उसके बाद जो है दिवाली मनाई, एकादशी मनाई जाती है।
14 तारीख को अपना पर्वतीय क्षेत्र का जो हमारा पूरी दिवाली जिसे विकास बोलते हैं, हम लोग त्रिवेणी घाट में कार्यक्रम कर रहे हैं। और इस कार्यक्रम को करने के पीछे उद्देश्य हमारा है कि अपनी जो हमारी पहाड़ी संस्कृति है उसका कहीं ना कहीं पहचान हमारे जो आने वाली पीढ़ी को मिले और हमारे पर्वतीय क्षेत्र में जितने लोगों ने कोरोना काल में अच्छा काम किया हो या शिक्षा क्षेत्र में अच्छा काम किया हो, ऐसे 10 या 11 लोगों को हम सम्मानित करने का काम करेंगे।
नैनीताल समाज कल्याण विभाग और जिला प्रशासन नैनीताल के सौजन्य से नशा मुक्ति भारत अभियान के अंतर्गत नशे के खात्मा को लेकर लोगों में जागरूकता लाने के उद्देश्य से व्यापक प्रचार प्रसार और जन जागरण के लिए भीमताल झील में नौका रेस का आयोजन किया गया। नौका रेस में स्थानीय स्तर के 26 व्यक्तियों के द्वारा प्रतियोगिता में प्रतिभाग किया गया। युवा कल्याण विभाग के तत्वाधान में उत्तरकाशी जनपद के मनेरा स्टेडियम में जिला स्तरीय खेल महाकुंभ प्रतियोगिता का शुक्रवार को शुभारंभ हुआ। मुख्य अतिथि प्रभारी मुख्य विकास अधिकारी संजय सिंह, विशिष्ट अतिथि SDM चतर सिंह चौहान ने 5 दिवसीय जिला स्तरीय खेल महाकुंभ प्रतियोगिता का शुभारंभ किया। मुख्य विकास अधिकारी ने दीप प्रज्वलित और खेल मशाल जलाकर खेल महाकुंभ का आगाज किया। uttarakhand राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण के सदस्य सचिव RK Khulbe के द्वारा बताया गया कि आज़ादी का अमृत महोत्सव और विधिक सेवा सप्ताह के उपलक्ष्य में राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण नई दिल्ली के आदेश अनुपालन में uttarakhand राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण और uttarakhand उच्च न्यायालय के संयुक्त तत्वावधान में विधिक सेवा कार्यक्रमों पर आधारित प्रदर्शनी का आयोजन उच्च न्यायालय परिसर में किया गया। शुक्रवार को जिला चिकित्सालय उत्तरकाशी में विश्व निमोनिया दिवस मनाया गया, जिसके उपलक्ष्य पर सांस social awareness and action to neutralise pneumonia successfully अभियान का शुभारंभ जिलाधिकारी मयूर दीक्षित द्वारा किया गया। अभियान का मुख्य उद्देश्य बच्चों में निमोनिया से होने वाली मृत्यु को कम करना है। 15 नवंबर 2021 से 21 नवंबर 2021 तक नवजात शिशु सप्ताह के रूप में मनाया जाना है, जिसमें आशा, स्कूल हेल्थ टीम और अन्य चिकित्सा कर्मियों के द्वारा निमोनिया की स्क्रीनिंग की जाएगी। स्क्रीनिंग में निमोनिया से ग्रसित शिशुओं का इलाज करवाया जाएगा। अल्मोड़ा जिले के विकासखंड भिकियासैंण में तहसील मुख्यालय में uttarakhand पेंशनर संगठन रामगंगा भिकियासैंण का धरना 80वें दिन भी जारी रहा। रिटायर्ड कर्मचारियों का आरोप है कि सरकार अभी तक इस मांगों पर कोई कार्रवाई नहीं कर रही है। धरने में चौखुटिया विकासखंड के पेंशनर्स ने धरने में अपना समर्थन दिया। रिटायर्ड कर्मचारियों ने प्रदेश की धामी सरकार के प्रति जमकर सरकार की नारेबाजी की।
ये सरकार ने वरिष्ठतम नागरिक जो कि एक उम्र दराज लोग हैं, 60 से लेके 90-95 के बीच के बुजुर्ग लोग इस आंदोलन में बैठे हैं और ये सारे समाज के लिए भी एक शर्म की बात है। सारे समाज को भी कूद पड़ना चाहिए। और ये भाजपा सरकार क्या करने जा रही है, इतने वरिष्ठतम लोगों का ये अपमान कर रही है और लगभग 2.5 महीने से ऊपर इनको धरने में बैठते हुए हो चुके हैं और ये इनकी कोई सुनवाई नहीं कर रही है, इनकी तरफ कोई ध्यान नहीं दे रही है। तो अब हम इनको श्राप देने का भी काम करेंगे। ऐसी सरकारों को सरकार में बने रहने का हक नहीं है, क्योंकि ऐसे नागरिकों की अपमान कर रहे हैं, गुरुजनों का अपमान कर रहे हैं, वरिष्ठ नागरिकों का अपमान कर रहे हैं, पिता तुल्य लोगों का अपमान कर रहे हैं, तो थोड़ी सी भी शर्म इनके पास नहीं बची है। तो अब सब हम इनको श्राप देंगे। ये जीतना तो दूर की रही, कहीं से कहीं तक ये मुकाबला नहीं कर सकते हैं। गुरुजन इन्हें श्रापित करेंगे और इनको बैठने का हक भी नहीं है। जो देख नहीं रहे यार, कौन वरिष्ठ नागरिक लोग, एक कोई मांग नहीं, कुछ नहीं, जो कटौती है वो बंद करो करके कह रहे हैं। क्यों वो हमें कोई न तो गोल्डन कार्ड का लाभ मिल रहा है और कटौती आप कर रहे हैं और उसका कोई लाभ नहीं दे रहे हैं। हम तो कोई मांग थोड़ी कर रहे हैं आपसे, ये कटौती बंद करो।
मैं अपने शुद्ध वाणी से, सही वाणी से, सही अनुभव से यह संदेश देना चाहता हूं कि मैंने ब्रिटिश काल की पद्धतियां भी देखी हैं, सन 47 से जितनी पार्टियां आई हैं सबकी पद्धतियां देखी हैं। जिस सरकार ने गुरुपद का अपमान किया वह सरकार उजड़ती नजर आई। ये मेरा जीवन का अनुभव है। इस वक्त सरकार को अगर बचना है, भाजपा सरकार को अगर स्थिर रखना है, तो गुरुपद की मांग को।
पहाड़ टीवी में फिलहाल के लिए बस इतना ही। uttarakhand की बड़ी और तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए पहाड़ टीवी। नमस्कार।
है बेखौफ उम्मीद का रंग, है आस्था भी। ये है मेरा uttarakhand.